Welcome to my channel Tips Theatre channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। खूबसूरत चेहरा हम सब की चाहत होती है, हमारे चेहरे पर बिल्कुल दाग धब्बे ना हो, सुंदर चमकता दमकता सा हमारा चेहरा हो। बहुत ही बढ़िया वीडियो शेयर कर रही हूँ दोस्तों, वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। आंखों के चारों ओर काले घेरे हो जाते हैं तो उसे हम किस तरह से हटाएं, साथ ही साथ दोस्तों हमारे होठों का रंग यदि काला है तो उसे हम किस तरह से दूर करें और चेहरे पर किस तरह से चमक लाएं ताकि हमारा चेहरा भी बिल्कुल चांद के जैसा चमकता दमकता सा दिखाई दे। तो सबसे पहले ये होममेड रेमेडी को बनाने के लिए आपको यहाँ पर लेना है विटामिन ई ऑयल का कैप्सूल। इवियन का ये जो कैप्सूल है दोस्तों, किसी भी मेडिकल स्टोर में आपको आसानी से मिल जाएगा। बहुत महंगे महंगे आप लोग ब्यूटी प्रोडक्ट खरीदते होंगे दोस्तों, मेरे कहने से एक बार विटामिन ई ऑयल का कैप्सूल आप ज़रूर लेकर आएँ। बहुत ही फ़ायदेमंद है आपके स्किन के लिए, आपके बालों के लिए, आपकी हेल्थ के लिए। सप्ताह में एक बार विटामिन ई का कैप्सूल खाया भी जाता है। इसे लेने से हमारे बालों का झड़ना रुकता है, हमारे स्किन में बहुत अच्छा ग्लो आता है। तो आप भी इसे ले भी सकते हैं, परंतु आज मैं आपको इसका यूज़ करना बता रही हूँ, किस तरह से चेहरे पर यूज़ करना है, किस तरह पर से बालों पर इसका प्रयोग करना है। विटामिन ई और एलोवेरा जेल को चेहरे पर कैसे लगाना है, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी। ज़बरदस्त टॉनिक है दोस्तों आपके चेहरे के लिए, ये जो मैं शेयर कर रही हूँ। आप इसे लगा के तो देखें, दो तीन दिन करें, आपको खुद को अंतर महसूस होगा, अरे वाह हमारा चेहरा कितना अच्छा चमकता सा हो गया। चेहरे पर जो दाग धब्बे होंगे, पिगमेंटेशन होंगी, रिंकल्स की प्रॉब्लम होगी या मुहासे के कारण जो निशान पड़ गए हैं, सारी चीज़ें हट जाएंगी। कोशिश करें फ्रेश एलोवेरा जेल लें। मैं दोस्तों अपने हर वीडियो में यही बोलती हूँ, बालों के लिए चाहे स्किन के लिए आपको फ्रेश पत्ती का जेल लेना है। बाज़ार से ले रहे हैं तो किसी अच्छी कंपनी का लें, परंतु फिर भी कुछ ना कुछ तो उसमें प्रिजर्वेटिव रहता है, तभी तो इतने लंबे समय तक वह सुरक्षित रहता है, केमिकल तो रहता है। तो कोशिश करें फ्रेश पत्ती का लें, किसी नर्सरी से एलोवेरा का पौधा ज़रूर लेकर आएँ। पच्चीस और तीस रुपये में आता है। रेनी सीजन में तो बहुत तेज़ी से ये फैलता है, अपने घर पर लगाएं। एक पत्ती का इतना बड़ा टुकड़ा ना लें, आप चाहें तो छोटा सा टुकड़ा लें, पत्ती को आधा काटें। मैंने यहाँ पर पूरा काटा है क्योंकि मुझे वीडियो में काम था। आप चाहें तो केवल आधी पत्ती की ही कटिंग करें। फ्रेश जेल हमारे स्किन के लिए, बालों के लिए प्रकृति का एक वरदान है दोस्तों। इतना ज़्यादा, इतनी ज़्यादा इसकी मेडिसिनल प्रॉपर्टी होती है एलोवेरा जेल के लिए दोस्तों। इतने सारे इसमें न्यूट्रिएंट्स होते हैं, पोषक तत्व होते हैं जो हमारे हेयर फॉल को तुरंत रोकते हैं, हमारे स्किन में बहुत अच्छा ग्लो आता है। साथ ही साथ हमारे चेहरे पर जो दाग धब्बे हैं, रिंकल्स की प्रॉब्लम है, डार्क सर्कल की प्रॉब्लम को भी दूर करता है एलोवेरा जेल। और इस जेल में जब हम विटामिन ई ऑयल मिलाएंगे तब तो इस कहना ही क्या दोस्तों, और भी ज़्यादा आपको फ़ायदा मिलेगा, चेहरे पर बहुत अच्छी रौनक आएगी। यदि प्राकृतिक तरीके से अपने चेहरे के खोए हुए निखार को वापस पाना चाहते हैं तो एक बार विटामिन ई ऑयल और एलोवेरा जेल को मिक्स कर कर चेहरे पर ज़रूर लगाएं।
तो ये एलोवेरा जेल थोड़ा सा टुकड़ों में है, यदि आप चाहते हैं कि अच्छा चिकना सा ये हो जाए तो आप इसे ग्राइंडिंग जार में डालकर बढ़िया अच्छा इसे पीस लें और ग्राइंड कर लें। जिन लोगों के पास ग्राइंडर जार नहीं है, मिक्सी नहीं है दोस्तों, वे क्या करें, एलोवेरा की पत्ती में से जेल जब निकालें, कॉम्ब होता ना कंघी, जिससे हम लोग बालों में कंघी करते हैं, कंघी को धो लें, साफ कर लें, उस कंघी की सहायता से आप एलोवेरा जेल को निकाल सकते हैं। बिल्कुल मैशी एलोवेरा निकलेगा दोस्तों, मतलब आपको अलग से ग्राइंडर की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जो पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं, नहीं है जिनके पास, उनके लिए बताया है। है जो जो घर पे हैं दोस्तों उनके पास तो सभी के पास है, मैंने भी इसमें डाल लिया है। अब आप देख सकते हैं बहुत अच्छा स्मूथ पेस्ट बन गया है। कभी भी एलोवेरा जेल को पीसते समय बिल्कुल पानी ना डालें, इसमें खुद में अपने आप में वाटर होता है दोस्तों, तो ज़रूरत नहीं है पानी डालने की। एक कटोरी में इसे निकाल लिया है दोस्तों। अब इसमें आपको मिलाना है vitamin E oil. Vitamin E जो होती है दोस्तों 400 भी आती है, 600 की भी आती है, आप कोई सी भी ले लें और साथ ही बड़े आसानी से मिल जाती है, बहुत महंगी भी नहीं है कि हम लोग नहीं खरीद पाते हैं। हेयर फॉल को रोकती है, हमारे चेहरे पर चमक को लाती है, हमारे खोए हुए निखार को वापस लाने का काम करता है विटामिन ई ऑयल। तो यहाँ पर मैंने केवल एक कैप्सूल डाला है एलोवेरा जेल में। आप चाहें तो इसे दो दिन का बनाकर भी रख सकते हैं, क्योंकि फ्रेश बनाया है, दो एक दिन तो चल जाएगा, फ्रीज में भी रखेंगे तो ऐसा नहीं कि ख़राब हो जाएगा। चेहरे की ब्राइटनेस को बढ़ाने के लिए, दाग धब्बों को, पिगमेंटेशन को दूर करने के लिए यदि आप इससे लगाएंगे ना दोस्तों, तो आपके चेहरे पर आप देखेंगे एक एक निशान हट जाएगा। ये देखिए दोनों को मिक्स कर दिया है। अब आपको चेहरे पर लगाना है। इसके अलावा दोस्तों विटामिन ई ऑयल को आप नाइट क्रीम के रूप में भी लगा सकते हैं। सिर्फ विटामिन ई ऑयल को आप रात के समय इसी एलोवेरा जेल में मिलाकर लगाएं, दिन में भी लगा सकते हैं, रात को लगाएंगे ना दोस्तों इसे तो आपको ज़्यादा बेस्ट रिजल्ट मिलेगा। रात भर चेहरे पर लगा रहेगा, आप देखेंगे आपके चेहरे पर बहुत अच्छा निखार आएगा। इसके अलावा विटामिन ई ऑयल को यदि ग्लिसरीन के साथ लगाते हैं, कुछ बूंदें ग्लिसरीन की एक कैप्सूल ले लें, यदि आप अपने होठों पर लगाएंगे तो होठों का कालापन दूर होगा, होठ नरम होंगे, होठ गुलाबी होंगे। वैसलीन के साथ इस ऑयल को लगाएंगे, इस कैप्सूल को मिक्स करके लगाएंगे तो फटी एड़ी से छुटकारा मिलेगा, एड़ियों की दरारें भर जाएंगी। विटामिन ई ऑयल और उसके साथ नारियल का तेल, तिल का तेल या फिर आपके पास सरसों का तेल है ले सकते हैं, ऑलिव ऑयल है तो ले सकते हैं। और फिर अपने बालों पर लगाएं। दो चम्मच तेल ले लें, एक से दो कैप्सूल ले लें, बाल लंबे हैं तो दो कैप्सूल का इस्तेमाल जरूर करें। खूब अच्छा स्कैल्प पर मसाज करें, हेयर ग्रोथ फास्ट होगी, सफ़ेद बालों की समस्या दूर होगी, बालों में बढ़िया अच्छा कालापन आएगा। तो ये इतने सारे तरीके हैं। इसके अलावा स्ट्रेच मार्क को पेट में जो हमारे प्रेगनेंसी के बाद स्ट्रेच मार्क हो जाते हैं उसे दूर करने के लिए विटामिन ई ऑयल में आप नारियल तेल मिलाकर लगाएं, स्ट्रेच मार्क दूर होंगे। डार्क सर्कल को हटाने के लिए आप चाहें तो डायरेक्ट विटामिन ई ऑयल को आँखों के चारों तरफ़ नीचे लगाएँ। तो यहाँ पर मैंने aloe vera gel, vitamin E oil को मिक्स किया है, चेहरे पर मसाज करते हुए लगाना है ताकि दोनों के पोषक तत्व आपके स्किन में अंदर तक के एब्जॉर्ब हो सकें और इसका आपको बेस्ट रिजल्ट मिल सके। रात को लगाएँगे ना दोस्तों तो ज़्यादा अच्छा असर मिलेगा। रात भर लगा रहने दें, ये दोनों चीज़ें तो बहुत फ़ायदेमंद है। आपको मुंह धोने की ज़रूरत नहीं, सुबह उठकर मुंह धोएं। आप रोज़ रात को इसे लगाएं, नाइट क्रीम की तरह आप इसका यूज़ करेंगे ना दोस्तों तो आप देखेंगे कि चेहरे की सुंदरता आपकी बढ़ जाएगी, चेहरे पर बहुत अच्छी शाइन आएगी दोस्तों। और कभी आपके पास एलोवेरा जेल नहीं है तो आप कोई भी जो मॉइस्चराइज़र लगाते हैं, जो भी नाइट क्रीम लगाते हैं, उसमें भी विटामिन ई ऑयल को मिक्स करके लगा सकते हैं। आपको विटामिन ई ऑयल को किसी भी मॉइस्चराइज़र या किसी लोशन के साथ मिक्स करके भी आप इसे लगा सकते हैं। आँखों के नीचे लगाएंगे ना, डार्क सर्कल की प्रॉब्लम दूर होगी। नारियल तेल में मिक्स करके लगाएं, बालों पर लगाएं, बालों की लंबाई बढ़ेगी, बालों का झड़ना रुकेगा और साथ ही साथ दोस्तों आप देखेंगे कि बाल आपके बहुत अच्छे मजबूत होंगे और दो मुँहे बालों की समस्या से तुरंत ही छुटकारा मिलेगा, क्योंकि विटामिन ई ऑयल में बहुत ही स्ट्रॉन्ग एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो हमारे बालों को सफ़ेद होने से बचाते हैं, बालों को चमकदार करते हैं। आप चाहें तो अरंडी का तेल, जिसे हम कैस्टर ऑयल कहते हैं, में कैस्टर ऑयल में भी विटामिन ई ऑयल को मिक्स कर कर अपने बालों पर मसाज करें। कैस्टर ऑयल बहुत स्ट्रांग होता है, थिक होता है, तो थोड़ा सा नारियल तेल भी डाल लें और विटामिन ई का कैप्सूल। केयर करेंगे ना तो बाल आपके बहुत सुंदर हो जाएंगे। यहाँ पर ग्लिसरीन में मैंने विटामिन ई ऑयल को मिक्स किया है, सिर्फ होठों के लिए ग्लिसरीन। आप देखेंगे होठ आपके ऊपर की जो परत सूख जाती ना दोस्तों, वो परत वापस आपकी सॉफ्ट हो जाएगी, होठों में बहुत अच्छी चमक आएगी दोस्तों। तो इतने सारे इसके फ़ायदे हैं दोस्तों। फटी एड़ियों से छुटकारा मिलेगा, रंग गोरा होगा, चेहरे के निशान, स्ट्रेच मार्क, पिंपल्स के निशान दूर होंगे और साथ ही साथ ड्राई स्किन के लिए तो विटामिन ई ऑयल बहुत ही बेस्ट है। इस तरह से आंखों के नीचे हल्के हाथों से मसाज, कभी भी ताकत से मसाज नहीं करना है, आंखों के नीचे हल्का हल्का सा। रात को करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही मेरे चैनल Tips Theatre को सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें, इन्फॉर्मेशन कैसी लगी।